Shami ke ped के ये अचूक उपाय धन में करेंगे वृद्धि और मिलेगी सुख समृद्धि। आगे जानने से पहले महादेव भक्त चैनल को सब्सक्राइब करें। Shami ke ped की पूजा करने से आपके घर में सुख समृद्धि बढ़ती है और भगवान शिव आपसे प्रसन्न होते हैं। शनि की अशुभ दशा में भी शमी की पूजा करना परम फलदायी माना जाता है। शमी का पेड़ घर में लगाना चाहिए और रोजाना शाम की पूजा के वक्त शमी के पेड़ के सामने धूप दीप करने से आपके मन की और आपके घर की नकारात्मकता दूर होती है। आइए जानते हैं शमी के पेड़ के कुछ अचूक उपाय। नंबर एक, शमी के उपाय व्यर्थ खर्च को रोकने के लिए। अगर आपके साथ काफी समय से ऐसा हो रहा है कि आप धन कमाते तो खूब हैं लेकिन बचत नहीं कर पा रहे हैं, तो आपको शमी के पेड़ की पूजा के उपाय करने चाहिए। आपको करना यह है कि शनिवार को सुबह जल्दी उठें और शमी के गमले की रेत में एक सुपारी और एक सिक्का गाड़ दें। उसके बाद रोजाना सात दिन तक शाम को शमी के पेड़ के नीचे तिल के तेल का दीपक जलाएं। ऐसा करने से आप भी बचत करना शुरू कर दें और आपके पास पैसे रुकेंगे। नंबर दो, शमी के उपाय आर्थिक समृद्धि के लिए शास्त्रों में बताया गया है कि शमी के पेड़ को तुलसी के पेड़ के साथ लगाने से आपके घर में समृद्धि बढ़ती है, यानी कि शमी के पेड़ का गमला तुलसी के पेड़ के दाईं ओर होना चाहिए। शाम के वक्त रोजाना तुलसी के पेड़ पर घी का दीपक जलाएं और शमी के पेड़ पर सरसों के तेल का दीपक जलाएं। ऐसा लगातार करते रहने पर मां लक्ष्मी प्रसन्न होकर कृपा बरसाती हैं और धन संबंधी समस्याएं दूर होती हैं। नंबर तीन, कर्ज मुक्ति के लिए शमी का उपाय। यदि ऊपर किसी का कर्ज काफी समय से चढ़ा हुआ है और आपको काफी प्रयास के बाद भी कर्ज से मुक्ति नहीं मिल पा रही है, तो शमी के पेड़ का यह उपाय करके देखें। शनिवार को शमी के पौधे के सबसे निचले स्थान पर काली उड़द और काले तिल चढ़ाएं। ऐसा करने आपके ऊपर से शनि का अशुभ प्रभाव कम होगा और कर्ज चुकाने में भी धीरे-धीरे सक्षम हो जाएंगे। नंबर चार, शमी का उपाय अच्छी नौकरी पाने के लिए। यदि आप अपनी नौकरी से संतुष्ट नहीं हैं और काफी समय से अच्छी नौकरी पाने के लिए प्रयास कर रहे हैं, तो आपके लिए शमी का यह उपाय मददगार हो सकता है। शनिवार को शमी का पौधा उत्तर दिशा में लगाएं और उसके बाद तांबे के लोटे में जल लेकर उसमें लाल चंदन डालकर ऊं नम शिवाय मंत्र का जप करते हुए शमी के पेड़ की जड़ में चढ़ाएं। ऐसा लगातार करते रहने से आपको शीघ्र ही मनचाही नौकरी पाने में सफलता मिलेगी। नंबर पांच, शमी का उपाय। जीवन में सुख शांति के लिए जीवन में सुख शांति रहे और परिवार के लोगों के बीच में प्रेम बना रहे, इससे बड़ा धन जीवन में दूसरा हो ही नहीं सकता। जीवन में सुख शांति पाने के लिए शनि हर सोमवार को शिवजी के मंदिर में शमी का फूल लेकर जाएं और इसे बेलपत्र के साथ ही शिवलिंग पर अर्पित करें। ऐसा करने से आपके मानसिक और शारीरिक कष्ट दूर होते हैं और आपके घर में सुख शांति स्थापित होती है।